नमस्ते दोस्तों, मैं नीरज हूँ और आप देख रहे हैं biharstory. अभी मैं हूँ दोस्त वैशाली ज़िले के हाजीपुर प्रखंड के एकाड़ा गांव में। इससे पहले भी मैंने यहाँ पर एक वीडियो बनाई थी रोहित जी के साथ और एक बार फिर मैं उपस्थित हूँ यहाँ पर रोहित जी के साथ। और आज का जो चर्चा का विषय है अमोनिया। अगर आप बायोफ्लॉक करते हैं और अमोनिया से अवगत नहीं है तो आप सफल नहीं हो सकते हैं। अगर हम कहें कि बायोफ्लॉक में ये बैकबोन का काम करती है अमोनिया, तो ये गलत नहीं होगा। अगर अमोनिया कंट्रोल कर लिए तो सफलतापूर्वक आप इसमें आप सफल भी हो जाएंगे। आज इसी विषय पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ हैं रोहित कुमार सिंह जी। इनके विषय में थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनका पूरे भारत में तीन जगह ट्रेनिंग सेंटर है। पहला महाराष्ट्र, दूसरा कोलकाता और तीसरा बिहार। कोलकाता इनका होम टाउन है। तो आगे के बहुत सारे वीडियोज आएंगे जिसमें इनका कोलकाता और महाराष्ट्र का भी कल्चर हम आपको दिखाएंगे, ट्रेनिंग सेंटर भी आपको दिखाएंगे। तो आज मैं उपस्थित हूँ सिर्फ अमोनिया की चर्चा करने के लिए। तो सबसे पहले स्वागत है रोहित जी हमारे चैनल पर आपका।
जी नमस्कार सभी लोगों को मेरा प्रणाम।
जो अमोनिया फैक्टर है रोहित जी बायोफ्लॉक में, वो कैसे काम करता है और कैसे ये बढ़ जाता है और इसका कंट्रोल कैसे किया जाए?
जी देखिए, जैसे कि नीरज जी ने बताया, अमोनिया बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। And first of all from my side I would like to give a message to the people staying in North India, like uh, South India. Uh, people in South India especially, they don't understand Hindi. Uh, and uh, you know, very um, the population also they compare to uh, you know, people in North India. Uh, they don't speak in Hindi or they don't uh, you know know Hindi. So basically there are calls which I have received all over uh, from South India that they want a training. Uh, so basically on 15th November in Maharashtra, Wagholi, uh, just three, 13 kilometers away from Pune, uh, I'm going to organize a training program. Okay, uh, it will be November 15. Okay, it's a Sunday. So people who are interested from South India can attend the training program. Basically, brother, if you control ammonia, there are parameters which are really very important. Okay, every parameter is important in biofloc, but if you want to get success in this particular thing, then definitely uh, the backbone which is called ammonia. So uh, basically मैं जो अमोनिया पे मैं बात करना चाहूँगा, ठीक है, अमोनिया पे बहुत लोग बोलते हैं कि अमोनिया क्या है, कैसे कंट्रोल होता है। देखिए, सॉल्यूशन तो आपको यूट्यूब पे बहुत सारे मिल जाएंगे, सॉल्यूशन एक ही दिखाएंगे सभी लोग कि मोलासिस ऐड कीजिए। लेकिन मेरा कहना है कि मोलासिस आप कितना दिन ऐड कीजिएगा सर। मोलासिस ऐड एक लिमिटेशन होना चाहिए। एक तो मोलासिस आप खरीद के अगर ऐड करते रहते हैं तो आपका एक्सपेंसेस और बढ़ाता है, राइट। और ज़्यादा मोलासिस अगर आप ऐड कीजिएगा एक बार में तो डेफिनेटली आपका do level भी हाई हो जाएगा। खैर, डीओ पे हम दूसरा दिन पे चर्चा करेंगे, बहुत डिस्क्रिप्ट बहुत डिटेल्स में चर्चा करेंगे।
आज अमोनिया पे बात करते हैं। तो बेसिकली ये हमारा जो बायोफ्लॉक जो टैंक है, बायोफ्लॉक टैंक में नाइट्रोजन का बहुत बड़ा एक रोल रहता है। नाइट्रोजन बहुत हानिकारक होता है हमारे टैंक के लिए, फाइन, उसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है। सो बेसिकली अमोनिया आता कहाँ से है? ओके, अमोनिया आता है जो मछली टैंक में मर जाती है उससे आती है, जो खाना मछली नहीं खाती है जो टैंक के नीचे चला जाता है उससे आती है अमोनिया, जो अमोनिया जो वेस्ट जो मटेरियल्स होता है, जो मछली का मलमूत्र होता है उससे आता है।
जी जी।
तो ये तीनों चीज़, मलमूत्र, मछली के मरने से जो अमोनिया, जो उसके बॉडी से जो अमोनियम आयन आते हैं, और प्लस फीड से जो वेस्ट आता है, जो फीड का वेस्ट नहीं, जो फीड मछली नहीं खाती है वो जो है सो नीचे चलते, तो सब मिलके अमोनिया क्रिएट होता है।
जो फीड का जो वेस्ट है।
और अमोनिया आता ही है टैंक में और आना भी ज़रूरी है। अब बेसिकली अब ध्यान से इसको जो समझ लें कि अमोनिया को डील करने के लिए हम लोग बेसिकली जो बैक्टीरिया यूज़ करते हैं, प्रोबायोटिक्स लोग कहते हैं बहुत कॉमन भाषा में, लेकिन मैं ह्यूमीफ्लॉक का इस्तेमाल करता हूँ। मेरा सक्सेसफुल टैंक है इसलिए बिकॉज मैं ह्यूमीफ्लॉक का इस्तेमाल करता हूँ और मैंने उस पर बहुत ज़्यादा रिसर्च किया। आपको गारंटी देके बोलेंगे ह्यूमीफ्लॉक से अगर कल्चर आप करते हैं तो आपका कल्चर सक्सेसफुल करने की गारंटी हम लेंगे, पूरा ए टू जेड आपको हम गाइडेंस देंगे, ठीक है
रोहित जी, आपने बात की ह्यूमीफ्लॉक की, तो ये मैंने भी पहली बार आपके मुंह से सुना हूँ। क्या है ये ह्यूमीफ्लॉक?
जी। ज़रूर हम बताना चाहेंगे। देखिए, जो अमोनिया को मारने के लिए, अमोनिया को हटाने के लिए टैंक से हम लोग हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया पाउडर के फॉर्म में हम लोग टैंक में डालते हैं। तो सेम ये प्रोबायोटिक्स का ही काम करता है, लेकिन ये बायोलॉजिकली टेस्टेड है, वेल प्रूव्ड है, अप्रूव्ड है, और ये आता है कोलकाता से। मेरा ये जो प्रोडक्ट है वो कोलकाता से आता है, जो कि मेरा होम टाउन है, राइट। आप इससे अगर कल्चर करते हैं तो आपका जो अमोनिया कंट्रोल का जो भी है ना वो बहुत ही बेहतर हो जाता है। और एक्चुअली क्या होता है ना कि हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया अमोनिया को डायरेक्ट प्रोटीन सेल में कन्वर्ट करता है, यही प्रोसेस लोग जानते हैं। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि इतने सारे लोग फेल हुए या फिर सक्सेसफुल नहीं हो पाते या फिर कल्चर के दौरान मछली मरने लगती है, अमोनिया कंट्रोल नहीं होता है, क्या कारण है वो मैं आज एकदम पूरा क्लियर करूँगा इस वीडियो में। प्लस मैं एरिएशन के बारे में बताऊँगा कि एयर पंप का क्या इंपॉर्टेंस है, उसका क्या वाट, कितने वाट का लेना चाहिए, कितना आपका एक, आ, उसका फ्लो ऑफ रेट होना चाहिए, कितना उसका प्रेशर रहना चाहिए, सारे चीज़ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अमोनिया को जैसे नॉर्मली ट्रीट होता है, तो मैंने आपको बता दिया कि अमोनिया बढ़ता कैसे है। अब नॉर्मली जो हम लोग हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया जो अपने टैंक में प्रोबायोटिक्स के रूप में, और मैं जो इस्तेमाल करता हूँ ह्यूमीफ्लॉक के रूप में जो टैंक में मैं ऐड करता हूँ, वो बैक्टीरिया गुड बैक्टीरिया होता है, वो अमोनिया को जो है ना डायरेक्ट प्रोटीन सेल में कन्वर्ट करता है और इस तरीके से जो अमोनिया कंट्रोल होता है, लोग यही जानते हैं, लेकिन एक्चुअली में होता नहीं है।
एक्चुअली में क्या होता है कि बस पाँच परसेंट ही जो है वो नाइट्रोजन फॉर्म में गैस में कन्वर्ट होता है, राइट, और वो फिर वाष्प बन के टैंक से निकलता है, राइट, अमोनिया जो है। लेकिन ये एक्चुअली प्रोसेस होता नहीं है। तब आ जाता है हमारा कि डेफिनेटली अमोनिया को तो कम करना ही है, एक प्रोसेस को देखना पड़ेगा। तो वो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, जो प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग नाइट्रिफिकेशन। ये प्रोसेस नाइट्रिफिकेशन का प्रोसेस से आप अमोनिया से पूरा निजात पा सकते हैं, पूरा सॉल्यूशन पा सकते हैं। इसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली नाइट्रिफिकेशन जब आप स्टार्ट करें तो नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया हम लोग ऐड करते हैं। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जैसे नाइट्रोसोमोनस, नाइट्रोबैक्टर, ठीक है। तो अमोनिया ऑक्सीडाइजर बैक्टीरिया जो होता है, ओके, नाइट्रोसोमोनस एंड नाइट्रोकोकस, ये जो होता है एक्चुअली अमोनिया को नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है, ओके। अमोनिया ऑक्सीडाइजर बैक्टीरिया जो है, जो मैंने आपको बताया नाइट्रोबैक्टर और नाइट्रोकोकस, ये जो है नाइट्रोसोमोनस और नाइट्रोकोकस अमोनिया ऑक्सीडाइजर बैक्टीरिया है, ये अमोनिया को नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अब ये नाइट्रेट आ गया। अब आप अगर इसको अगर मेजर भी करते हैं अपने टैंक में ना, तो देखिए कि आपका नाइट्रेट जो है सो ज़ीरो आएगा और नाइट्राइट जो है सो फुल आएगा। तो हमने आपको ये बताया कि अमोनिया बनता कैसे। अब मैं उसका सॉल्यूशन बताता हूँ। बेसिकली हम लोग जो प्रोबायोटिक्स यूज़ करते हैं टैंक में, हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरिया बैसिलस ग्रुप का, वो अमोनिया को डायरेक्ट प्रोटीन सेल में कन्वर्ट करता है। ये नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है। लेकिन एक्चुअली ऐसा होता है नहीं। तो हम लोग क्या है ना, इसके सहारे, ये दोनों के सहारे जो है हम नाइट्रिफिकेशन जो है, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया टैंक में एक्टिवेट करते हैं। अब ये प्रोसेस को मैं आपको समझाता हूँ, क्योंकि देखिए ज़्यादातर लोग अमोनिया को लेके परेशान रहते हैं और फेल वही जगह पे हो जाते हैं। अमोनिया कंट्रोल नहीं होता, अमोनिया के कारण नाइट्रेट, नाइट्राइट और अमोनिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और प्रॉब्लम सबके बहुत ज़्यादा आ जाता है, फंगल बैक्टीरिया, फंगल इन्फेक्शन वगैरह बहुत ज़्यादा आने लगता है। तो अब मैं आपको नाइट्रिफिकेशन, मतलब अब मान लीजिए ये प्रोसेस जब सक्सेस नहीं होगा, बिकॉज पाँच ही परसेंट ये प्रोसेस जो है सक्सेस हो सकता है, आ, मतलब होता है, लेकिन आपको तो अमोनिया से कैसे भी ओवरकम करना है उसका जी।
निजात पाना है उसका।
तो सॉल्यूशन ये है कि हमें नाइट्रिफिकेशन जो है वो स्टार्ट करना होगा। नाइट्रिफिकेशन में क्या होता है, अमोनिया को जो है अमोनिया ऑक्सीडाइजर बैक्टीरिया जो कि नाइट्रोसोमोनस है और नाइट्रोकोकस है, वो नाइट्राइट में कन्वर्ट करता है, एनओ टू माइनस, ठीक है। अब अभी आपको क्या मिल गया, नाइट्राइट मिल गया, ठीक है। अभी अगर आप टैंक में मेजर करिएगा तो आपको नाइट्रेट ज़ीरो आएगा, नाइट्राइट ज़्यादा आएगा। तो फिर वो नाइट्राइट को जो है आपको कन्वर्ट करना होगा नाइट्रेट में, और वो कैसे होता है, नाइट्राइट ऑक्सीडाइजर बैक्टीरिया द्वारा।
नाइट्रेट में।
वो कैसे होगा, किस बैक्टीरिया के द्वारा, नाइट्रोबैक्टर द्वारा। वो जैसे ही कन्वर्ट कर देगा नाइट्रेट में तो आपको क्या मिल गया, नाइट्रेट मिल गया एन ओ थ्री माइनस। तो क्या हो गया प्रोसेस, अमोनिया से नाइट्राइट में आया, नाइट्राइट से नाइट्रेट में आया। ये पूरे प्रोसेस को हम जो है नाइट्रिफिकेशन बोलते हैं। अभी आप ये नाइट्रेट को जो है उसका भी एक डीनाइट्रिफिकेशन।
का एक प्रोसेस चलेगा जिसमें थियोबैसिलस और सीडोमोनस बैक्टीरिया और भी कुछ अदर बैक्टीरियाज हैं जो ये नाइट्रेट को नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट करेगा और ये नाइट्रोजन गैस जो है सो आपके वाष्प वाष्प के रूप में, वाटर वेपर के रूप में जो है सो टैंक से बाहर निकल जाएगा वेपर के रूप में और एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। तो अल्टीमेटली देखिए कि आपका स्टार्टिंग में जब अमोनिया कंट्रोल नहीं हुआ प्रोबायोटिक्स से हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया द्वारा, तो आपने नाइट्रिफिकेशन एक्टिवेट प्रोसेस किया और वो नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस जो आप इसके थ्रू एक्टिवेट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, डिपेंड करता है कि आप कितने पानी में कल्चर कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको डोज बताऊंगा।
रोहित जी, और भी कोई तरीके हैं अमोनिया को कम करने के लिए?
जी, जैसे कि मैंने आपको बताया अमोनिया से निजात पाने के लिए मैंने एक नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस बताया, वो बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही हेल्पफुल है सर। एक बार उसको अगर इस्तेमाल कर ले आपको अमोनिया का कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा। दूसरा है ये एयरलिफ्ट सिस्टम, इसके दो फ़ायदे हैं। एक, आपका ऑक्सीजन डीओ लेवल जो है टैंक में बढ़ाएगा जो कि वाटर फ्लो होगा। दूसरा, पानी को सर्कुलेट करते रहेगा, मतलब मैल जो है ना उसको बैठने नहीं देगा। तो इससे दो फायदे, एक आपका मैल नीचे नहीं बैठेगा। दूसरा चीज़ है कि आप मछली जो है ना वो वाटर जब फ्लो करता है चारों तरफ जो घूमता है टैंक में ही, तो वो मेंटली स्ट्रेस फ्री हो जाती है और समझती है कि हम कोई नदी या तालाब में है या फिर कोई बड़े जगह पे, तो ग्रोथ बहुत अच्छा लेती है और उसको जब तैरने के लिए मतलब फ्लोइंग वाटर मिलता है तो बहुत खुश होती है। तो ये इसके पीछे साइंस है। इसके लिए कुछ नहीं करना है, आपको एक एरिएशन अपने टैंक से निकाल लेना है, एक एयर स्टोन जो है इसमें डाल दीजिए, एक तीन इंच का पाइप ले लीजिए, एक इधर से जो है एल एक दे दीजिए और एक इधर से ऑपोजिट डायरेक्शन में एक एल दे दीजिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एक इधर है और एक इधर से नीचे से है। और आपका पानी का लेवल जितना हो उसके अकॉर्डिंग अपना जो है पाइप का साइज़ काट ले, लंबाई रखें और उसको नीचे रख दे। इसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगा, बहुत ही बेहतर है। देखिए अमोनिया को कंट्रोल करने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा सर। ऐसे अगर आप बोलिएगा कि सिर्फ आप मोलासिस ऐड करते रहेंगे तो सर आपको पूरा कल्चर के दौरान मोलासिस ऐड करते रहना पड़ेगा। आपको दिमाग लगाना होगा। नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस बहुत इफेक्टिव है, आप उसको फॉलो कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा आपको। और आपका कल्चर सक्सेसफुल होने में ह्यूमीफ्लॉक का इस्तेमाल करें, जैसा मैं सजेस्ट करता हूँ। नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस को एक्टिवेट करें, मेडिसिन का इस्तेमाल करें। मेडिसिन पे डेप्थ मेरा बहुत ज़्यादा है। मेरे कुछ क्लाइंट्स स्पेशली महाराष्ट्र के रिसेंटली हमसे जुड़े हैं, बहुत आ, तुरंत उनको रिजल्ट मिले हैं मेडिसिन से। उनकी मछलियाँ मर रही थी। हमारे एक दोस्त हैं बेगूसराय से भी, उनकी भी मछलियाँ मर रही थी। आप हमसे आके डायरेक्ट मिले, जो कि नीरज जी के चैनल से उन्होंने हमसे संपर्क किया और उनकी मछलियाँ भी अभी मरना बंद हो गया, एकदम पूरा बंद हो गया है। तो और एक उनमें प्रॉब्लम था जो कि उनसे बात करने के बाद हमको पता चला कि मछली के पेट में अंडा आ रहा था। तो देखिए, इसलिए मछली का जीरा लेते समय इस चीज़ का ध्यान रखें, इसका कोई उपाय नहीं है। जब उसके पेट में अंडा आ जाएगा मतलब वो मछली का ग्रोथ नहीं होगा, वो दाना खाएगी लेकिन उसका डेवलपमेंट नहीं होगा, मर भी जाएगी। तो जीरा लेते समय ध्यान रखें। ऐसे तो पैरामीटर्स बहुत सारे हैं सर, लेकिन अमोनिया जो है वो बैकबोन है आपका बायोफ्लॉक का।
बहुत अच्छी जानकारी दी रोहित जी ने।
और उम्मीद है आप लोग लाभ उठाएंगे और निश्चित लाभ उठाएंगे इसका। तो जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और भी जो आपके मन में सवाल होगा तो कमेंट बॉक्स में डालिए और रोहित जी इसका ज़रूर जवाब देंगे और जवाब देते भी हैं। और साथ ही 18 अक्टूबर को इनका बिहार में ट्रेनिंग है, तो उस ट्रेनिंग प्रोग्राम को भी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके इससे संबंध में भी आप रोहित जी से बात कर सकते हैं। सबसे खास बात रोहित जी की ये है कि ये ट्रेनिंग तो देते ही हैं, साथ ही आपको हर तरह से टेक्निकल सपोर्ट करते हैं। जब तक आपका पहला हार्वेस्ट नहीं हो जाता है तब तक आपको नहीं छोड़ते हैं, तब तक आपको सपोर्ट करते रहते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत कम ट्रेनरों में ऐसा देखने को मिलता है। तो और जानकारी है तो जानकारी के लिए ये आपके गुरुदेव हैं, गुरु से ज्ञान लीजिए, अमोनिया गुरु से।
अमोनिया गुरु।
तो जानकारी दोस्त ये कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक बार फिर मैं बोल रहा हूँ, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह के बहुत सारे अपडेट आगे भी आते रहेंगे। इसलिए आप हमारे नोटिफिकेशन बटन को भी ज़रूर दबाएं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।